नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने से नए और ताज़ी वीडियो में। दोस्तों, आज का यह वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, तो कृपया वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो अगर अच्छा लग जाए तो लाइक करना ना भूलिए। लाइक करने से होगा क्या, मेरा मोटिवेशन अप हो जाएगा और नई नई जानकारी आप तक पहुंचाने लगूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जो वीडियो डालूँ उसकी जानकारी आप तक पहुँच सके। ये जो औषधि देख रहे हैं ना, यह एक नहीं अनेक बीमारियों की रामबाण दवा मानी जाती है। इसको दोस्तों भस्म पथरी, भस्म पथरी के नाम से भी जानते हैं, पहचानते हैं। कहीं कहीं इसको पनपुट्टी कहते हैं और कहीं कहीं इसको जख्म हयात या पाषाण भेद के नाम से भी जाना जाता है, पहचाना जाता है। इसको पत्थर चट्टा के नाम से भी पहचानते हैं, जानते हैं, क्योंकि यह पथरी को तोड़ तोड़ करके ख़त्म कर देता है। इसके अलावा दोस्तों इसके ढेरों फ़ायदे हैं जो आज मैं आपको अपने इस वीडियो में बताने वाला हूं। ये जो देख रहे हैं ना पत्ता, ये छोटा पत्ता, इसके सेवन करने की विधि यह है कि अगर आप इस औषधि का छोटा पत्ता सेवन करते हैं तो एक पत्ता और बड़ा करते हैं तो दो पत्ता। साथ ही साथ अगर इसको आप तोड़ करके और नमी भूमि में इसको खुरस देंगे तो देखिए इस प्रकार से नया पत्ता उगाता है। इसके पत्ते, टहनी, किसी भी भाग को अगर पानी में डाल देंगे या मिट्टी में आप इसको थोड़ा सा लगा देंगे तो ये वहाँ से नया पौधा बन जाता है। आयुर्वेद में बड़ा ही ज़बरदस्त माना जाता है यह पत्थर चट्टा। अब चलिए पथरी के लिए इसको कैसे प्रयोग कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको पथरी की समस्या है तो पत्थर चट्टा आपके सेहत के लिए रामबाण औषधि है। इसके लिए आपको पत्थर चट्टा के पत्तों का गुनगुना पानी के साथ सेवन करना है। ऐसा रोज करने से आपको पथरी की समस्या से राहत मिलेगी। अगर आप अच्छा परिणाम कर लेना चाहते हैं तो पत्थर चट्टा के दो पत्तों का खाली पेट सेवन करें। अगर आप पत्थर चट्टा के रस में सौंठ का चूर्ण मिलाकर सेवन करते हैं तो पेट दर्द में भी राहत मिल जाती है। ये पेट से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में ज़बरदस्त काम करता है। साथ ही साथ किडनी की समस्या को भी दूर करता है। मूत्र विकारों को दूर करने के लिए आयुर्वेद में सर्दियों से पत्थर चट्टा का उपयोग किया जाता है। अगर आप इसका काढ़ा पीते हैं तो पेशाब में जलन, रुक रुक के पेशाब आने की समस्या, परेशानी दूर हो जाती है। इसके अलावा पत्थर चट्टा बवासीर की समस्या को भी दूर करने के लिए उपयोगी माना जाता है। स्किन पर किसी भी तरह की सूजन है, घाव है या फिर मंदी चोट आ गई है तो आप पत्थर चट्टा के जरिए से दूर कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपसे चार चार से पाँच पत्तों को पीसकर लेप बना लें और संक्रमण वाली जगह पर लगाते हैं, जिससे आपका घाव और सूजन खत्म हो जाता है।
ये बजाइनल इंफेक्शन को ठीक करता है। अगर महिलाएं आमतौर पर बजाइनल इंफेक्शन की समस्या से जूझती रहती हैं, इसमें उनके जेनिटल या प्राइवेट एरिया में खुजली, जलन के साथ वेजाइनल डिस्चार्ज भी होता है। इन परेशानियों को दूर करने के लिए पत्थर चटा उपयोगी हो सकता है। इसके लिए आपको इसके पत्तों को उबालकर काढ़ा पीना है और स्वाद के लिए आपको इसमें शहद भी मिला सकते हैं। यह खूनी दस्त और हाई बीपी के मरीजों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। पत्थर चट्टा उन लोगों के लिए भी लाभकारी है जो खूनी दस्त की समस्या से जूझ रहे हैं। इसके लिए आप इसके पत्तों से रस निकालें, फिर उसमें चुटकी भर पिसा हुआ जीरा पाउडर और आधा चम्मच देसी घी मिलाएं। इस मिश्रण का दिन में दो बार सेवन करने से आप खूनी दस्त से राहत पा सकते हैं। इसके अलावा हाई बीपी प्रेशर को कंट्रोल करने में भी उपयोगी माना जाता है। दोस्तों, यह पत्थर चट्टा ये कहीं अगर आपको मिल जाए तो छोड़ना मत, बड़ा ही गुणकारी, बड़ा ही लाभकारी है। तो इस तरीक़ा से देखिए आप बड़ा पत्ता प्रयोग कर सकते हैं एक, और छोटा प्रयोग कर सकते हैं दो। धन्यवाद।